नमस्कार। कक्षा नौ, प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन, इसका प्रश्न एक हम करने जा रहे हैं। किस चतुर्थांश में या किस अक्ष पर बिंदु माइनस दो कोमा चार, तीन कोमा माइनस एक माइनस एक कोमा ज़ीरो, एक कोमा दो और माइनस तीन कोमा माइनस पाँच स्थित हैं। कार्तीय तल पर इनका स्थान निर्धारण करके अपने उत्तर सत्यापित कीजिए। तो बच्चों, ये कुछ बिंदु हैं, इन्हें हमने कार्तीय तल पर यानी कि ग्राफ पर दिखाना है और देखना है कि ये कौन से चतुर्थांश में स्थित हैं। आइए करते हैं। देखिए बच्चों, सबसे पहला बिंदु है माइनस दो कोमा चार। तो देखिए, माइनस दो कोमा चार में से x निर्देशांक है माइनस दो, तो x अक्ष पर हम माइनस दो ढूंढेंगे। देखिए ये है ज़ीरो, माइनस वाली जो मैं इसको थोड़ा जूम कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे, यह है ज़ीरो, इस तरफ है एक दो तीन चार और इस तरफ है माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार। तो हमें ढूंढना है माइनस दो एक्स अक्ष पर। ये है, ये क्षैतिज रेखा एक्स अक्ष है, तो माइनस दो, ये है माइनस एक, ये है माइनस दो, तो ये आ गया बिंदु माइनस दो। और वाई अक्ष की तरफ बिंदु है देखिए चार, माइनस दो कोमा चार, तो वाई अक्ष पर चार, वाई अक्ष ये है, इस पर बिंदु हमने ढूंढना है चार, तो चार है ऊपर की तरफ, एक दो तीन और ये चार। तो देखिए ये है माइनस दो, ये है चार। मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ये है माइनस दो, ये वाला, और ये है चार। ये दोनों कहाँ मिलेंगे देखिए, यहाँ से हम माइनस दो को आगे लेके जाएंगे और यहाँ से चार को आगे लेके जाएंगे, ये देखिए इस तरीके से, है ना। तो ये कहाँ मिले, माइनस दो वाली यहाँ पर और चार वाली यहाँ पर, ये आकर इस बिंदु पर मिलेंगे। तो इस बिंदु को हम निरूपित कर देते हैं। ठीक है बच्चों, ये आ गया हम बिंदु कौन सा, माइनस दो कोमा चार। अब बच्चों आपने सीखा था कि यह जो एक्स अक्ष और वाई अक्ष है, ये इस कार्तीय तल को चार भागों में बांटते हैं। यह है चतुर्थांश एक, यह है चतुर्थांश दो, यह है चतुर्थांश तीन और यह है चतुर्थांश चार। तो अभी हमने सबसे पहले एक बिंदु निरूपित किया, तो आप देख सकते हैं ये चतुर्थांश एक में है या दो में है। ये है दो, ये है एक, इस तरफ तीन, इस तरफ चार।
तो आप देख सकते हैं ये माइनस दो कोमा चार जो है ये चतुर्थांश दो में स्थित है। तो हम अपने क्वेश्चन में ये जो पहला पॉइंट है माइनस दो कोमा चार, इसके आगे लिख देंगे चतुर्थांश दो। दो रोमन में लिखना है, ये याद रखिएगा। ठीक है बच्चों, अगला बिंदु है तीन कोमा माइनस एक। एक्स अक्ष की तरफ तीन, वाई अक्ष की तरफ माइनस एक। तो आइए देखते हैं तीन कोमा माइनस एक। सबसे पहले एक्स अक्ष ढूंढेंगे, इस पर ढूंढेंगे बिंदु तीन, तो जीरो, एक, दो और ये बिंदु है तीन, ये बिंदु है तीन, ठीक है, एक, दो और तीन, ये बिंदु। और वाई अक्ष की तरफ था देखिए तीन के साथ माइनस एक, तो वाई अक्ष पर माइनस एक, देखिए ये है वाई अक्ष, ये वाला है वाई अक्ष ऊपर नीचे, और इसमें माइनस एक कहाँ होगा, ऊपर की तरफ है एक, नीचे की तरफ है माइनस एक, तो ये आ गया माइनस एक और ये है तीन, ये दोनों कहाँ आके मिलेंगे, यहाँ, ये देखिए ये इस बिंदु पर आकर मिलेंगे। तो ये बिंदु हो गया कौन सा, तीन कोमा माइनस एक। बच्चों मैं ये पेन से अंकित कर रहा हूं ताकि आपको क्लियरली दिख सके, लेकिन आपने इसको पेंसिल से ही अंकित करना है, तीखी पेंसिल के साथ। अब आप देखिए ये माइन तीन कोमा माइनस एक बिंदु कौन से चतुर्थांश में आया, एक में, दो में, तीन में या चार में? यहाँ आप देख सकते हैं यह चतुर्थांश चार में आया है। तो ये तीन कोमा माइनस एक, इसके आगे मैं लिख दूंगा चतुर्थांश चार। ठीक है बच्चों, हम साथ ही साथ इसको निरूपित भी कर करके देख रहे हैं। अगला बिंदु है माइनस एक कोमा जीरो। देखिए बच्चों माइनस एक कोमा जीरो, एक्स अक्ष पर माइनस एक, ये है एक्स अक्ष, इस पर माइनस एक, वो आएगा यहाँ, ये है बिंदु। ठीक है बच्चों, ये वाला बिंदु। और वाई अक्ष पर जीरो, यानी जीरो, वाई अक्ष पर ना ऊपर गया ना नीचे गया, तो वह बिंदु हो जाएगा ये, ये वाला बिंदु, ये बिंदु है माइनस एक कोमा जीरो। अब बच्चों ना तो ये पहले चतुर्थांश में है, ना दूसरे में है, ना तीसरे में है, ना चौथे में है, ये कहाँ है? यह बिंदु देखिए माइनस एक कोमा जीरो, यह बिंदु इस अक्ष के ऊपर है, और यह कौन सा अक्ष है, एक्स अक्ष है। कौन सा अक्ष है, एक्स अक्ष। तो माइनस एक कोमा जीरो बिंदु प्रश्न में भी था कि ये किसी चतुर्थांश में है या अक्ष पर, तो हम लिखेंगे, देखिए ये दिख रहा है आपको कि ये एक्स अक्ष के ऊपर स्थित है, ना ये इस खाने में, ना इसमें, ना इसमें, ना इसमें, ये अक्ष के ऊपर है, लाइन के ऊपर है। ठीक है बच्चों, कौन सी लाइन, क्षैतिज रेखा यानी कि एक्स अक्ष। इसका अर्थ है ये जो बिंदु है माइनस एक कोमा जीरो, यह है एक्स अक्ष पर।
अगला बिंदु है एक कोमा दो। तो देखिए x अक्ष पर एक, y अक्ष पर दो, एक दो, ये एक x अक्ष पर एक, y अक्ष पर दो, ये दो बिंदु कहाँ मिलेंगे आके देखिए, यहाँ वे आके मिलेंगे, यहाँ आके ये बिंदु, इस बिंदु का, इस बिंदु के निर्देशांक है एक कोमा दो। तो अब आप बताइए कि ये कौन से चतुर्थांश में, पहले, दूसरे, तीसरे या चौथे? जी हाँ, ये देख पा रहे हैं, ये पहले चतुर्थांश में है। तो बिंदु एक कोमा दो चतुर्थांश एक में है। ठीक है बच्चों, अगला हमारे पास पॉइंट है देखिए माइनस तीन कॉमा माइनस पाँच। आइए देखते हैं, x अक्ष पर माइनस तीन, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, और y अक्ष पर माइनस पाँच, ये है y अक्ष, इस पर माइनस पाँच, माइनस पाँच होगा नीचे, माइनस एक, दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। तो x अक्ष पर माइनस तीन, y अक्ष पर माइनस पाँच, ये कहाँ आके मिलेंगे? यहाँ, ये देख रहे हैं आप, यहाँ आके मिलेंगे, ये यहाँ आके इस बिंदु पर, इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे माइनस तीन कॉमा माइनस पाँच, इसके निर्देशांक हैं। तो देखिए अब ये कौन से चतुर्थांश में आया है, पहले, दूसरे, तीसरे या चौथे? माइनस तीन कॉमा माइनस पाँच बिंदु तीसरे चतुर्थांश में आया है। तो हम यहां लिख देंगे चतुर्थांश तीन में। बस यही हमारा पहला प्रश्न था कि ये बिंदु कौन-कौन से चतुर्थांश में आ रहे हैं, और हमने कार्तीय तल पर इन बिंदुओं को निर्धारण करके इन्हें अपने उत्तर को सत्यापित, सत्यापित भी कर दिया है। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ आया होगा। देखिए कितनी मेहनत से हम भी आपके साथ ग्राफ बना बना के आपको सिखा रहे हैं। यदि आपको ये वीडियो हमारी मेहनत अच्छी लगे तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद।